हालो फ्रेंज दीवाली की हार दीख सुपकाम नए बपपा इसी तरह से अपनी किरपा सब पर बनाए रखे हालो फ्रेंज कैसे हैं आप सब मैं सु वेलकम करते हैं बरकर से आप सबी का आपके अपने चैलेंग लेचरोल गुटी बेतन सु में तो फ्रेंच मैं आप लोगों के साथ कोई रेमडी शीर नहीं करी हूं आज आप लोगों के साथ एक प्रोडक्त ररिवीव करने वाली हूं जो की बहुत ही ज़ादा इफ्रेंट इफ्रेंट्य और मैं श्य वेलक्त के बहुत अच्छा रीजल्ट मिला है कभी-कभी आप देखते होंगे कि किसी की स्कीन इतनी अच्छी होती है, टाइट होती है, ब्लोइं होती है, कि उसकी जो करंट एज होती है, उससे 10-15 साल कम लगती है उसकी और किसी किसी स्कीन आप देखते होंगे, जैसे वो 30 है या 35 प्लस है, तो उसकी स्कीन 40-40 प्लस लगती है, तो य गर आपको चाहिए तो आपको आपको चाहिए तो आप वहाँ से जाकर कर सकते हैं तो चलिए हम देख लेते हैं कि फेस सेरम की पैकेजिंग कैसी है और इसके बेनिफिट्स क्या है और इसे हमें अपलाई कैसे करना है तो यह यह ग्लास की बोटल में आती है इसकी पैकेजिंग बहुत ही अच्छी है आपको यह अमेजोन फ्लीप कार्ट या बिहादो की जो सबस्क्राइब करते हैं जब इस तरह को हम इपरोड़क्ट लेने जाते हैं सबसे पहले हमारे मन में यही खेल आता है कि क्या हमारे स्किन पे शूट करेगा क्या कि कि इसकी यह कि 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 ऑईली होती तो आपको बिल्कुal भी सोचने के जरूथ नहीं है क्योंकि यह अल तो उनको भी रेडूस करने में हमारी हेल्प करेगा जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है हमारे फेस पे जुरिया फाइलाइंस आने लगती है इस विटामिन सी फेस सीरम को मॉर्निंग एंड नाइट इसकिन के रूटीन में आप सामिल कर सकते हैं यह सीरम बहुत ही लाइ करेगा यह मुझे जो प्रोड़क्ट है बहुत ही अच्छा लगा वन मंथ से मैं इसे अपलाई कर रहे हूं तो मैंने सुचा कि क्यों न मैं आप लोगों के साथ इसका रिब्यू से एर करूं कि बहुत ही हेल्फुल है यह कभी क्या होता है कि जब हमने स्कीन की केर नहीं करत तो अब मैं इसे अपने फेस पे अपलाई करके दिखाती हूं जिस तरह से मैंने हैंड में अपलाई किया सेम उसी तरह से हमें करना है तीन से चार्ड रॉप हमें लेना है अपने हतेली में उसके बार टैप टैप करके पूरे फेस पे लगाना है और एक से दो मिन तक मसाज क करने से हमारा ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है और यह जो सीरम है और भी हमारे स्कीन के अंदर अच्छे से अपजर्ब हो जाएगा तो नाइट में आपको इसे जरूर अपलाई करना है सुबाउट के देखें कि आपकी स्कीन बिल्कुल स्मूथ मिलेगी आपको इसकी कॉ आप फुद इसे अपने स्कीन के रूटीन में सामिल करेंगे और कोई भी चाहे हो कोई रेमेडी हो एस तरह का कोई प्रोड़क्ट हो सीरम हो नाइट क्रीम हो एक दो बार में आपको अपलाई करके बिल्कुल भी नहीं चोड़ना है कंटीन्यू आपको रखना है कम से कम वन तो इस तरह कि अगर कोई प्रोड़क्ट आप अपने फेस पे अपलाई करें तो कम से कम वन बीक तक अपलाई कीजिए तब जाके आपको इसका 100% रिजल्ट मिलेगा तो आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी अगर थोड़ी से भी पसंद आती है तो वीडियो के साथ और एक बार फिस से आप सभी को दिवाली की हर्दिक सुपकामना अपने फेमली के साथ दिपावली इंजोई कीजिए तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में